कोश टेली मच मसाला में बात करेंगे उर्फी जावेद की, उनकी होट और बोल्ड सिखलिंग फोटोज की, देहां उनकी एज की, उनकी फैमिली की, उनकी बॉइफरेंड की, उनकी बिग बॉस ओटीटी की, उनकी नेट वर्ट की और उनकी लेटर्स वीडियोस की जिया दोस्तों आज के इस आर्टिकल में हम भार के टेलिविजिन अभी में को और मॉडल उसी जावेद के बारे में बात करेंगे उसी जावेद ने ट्रै टीवी सीनियर्स में काम किया अभी इतनी बनने से पहले उसी जावेद में बतौब फाशन देजाइनर नहीं काम किया इसके अलावा उसी जावेद बिट बाउस OTT में भी नजर आ चुकी है इन सब के अलावा उसी जावेद अक्सर सोशल मीडिया पर अपने बोल्ड फोटोस डानली को लेकर ही सुर्खियों में रहती है दोस्तों हम ये तो जान ही चुके है कि उसी जावेद कौन है आगे इस आखिकल में हम उसी जावेद के परिवाद, उसी जावेद के करियर, उसी जावेद के बॉल्ड सिन सहीत अन्य चीजों के बारे में बात करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं उर्की जावेद का जीवन परिचैρι बढ़ा दे कि उर्फी जावेद का जनम 15 अप्टुबर को उत्तर प्रदीश की राजगारे लखनों में एक मुश्मिन परिवार में हुआ उर्फी जावेद के परिवार की बात करे तो बढ़ा दे कि उर्फी जावेद की माता का नाम दक्या सुर्टाना है उर्फी जावेद की एक बेहन भी है जिसका नाम डॉली जावेद है बिट बॉस फेम आक्टरस उर्फी जावेद लोगों का टेंशन लेना अच्छे से जानती है मैं सोचिल मीडिया पर काफी आक्टिव है और उन्सकीर आए दिन सोचिल मीडिया पर वाइद होती रहती है आक्टरस का बोल्ड अफ्टार सांस की बीच अफसर चर्चा में बना रहता है कभी प्लास्टिक बैक, कभी ब्रा दिखाने वारा टॉप तो कभी मोजो से बनाया टॉप उनकी ड्रेस हर बार वाइरल मटीरियर बनकर सामने आवी है उर्फी चाने जब से बिगवाउस OTT का हिस्सा बनी है तब से लगातार चर्चा में बनी ही है कि रियाक्टर उर्फी जवेड ने बिग मास OTT के घर में खूफ उमाल मचाई वे अपने कमाल के फैशन सिंस की बजल से घर में चाही रही शोग खतम होने के बाद भी उर्फी चर्चा में बनी हुई है आए दिर उर्फी अपने आउट्पिट्स को फ्लॉंट करते दिखती जाती है उर्फी जावेड ने अपनी स्कूली सिक्षा लखनाओ के सिटी मॉंटेसरी स्कूल से हासिल की इसके बाद उर्फी जावेड ने लखनों के MTV University से Mass Communication में इस थानक की सिक्षा हासिल की उर्फी जावेड को बच्पन ते ही Acting और Dancing का बेहदिश चौक था तो इसी शेत्रे में अपना करियर बनाना चाहती थी और उर्फी जावेड ने अपनी करियर की शुरुआत दिल्ली में बतौर फाशन देजाइनर के तौर पर थी वे दिल्ली में एक फाशन देजाइनर के अहां असिस्टिंट की नौस्ट्री करती थी इसके बाद उर्फी जावेद अपने सपने को फूराख करने के लिए मुंबई आ गई वही अभिनाई की दुनिया की बात करे उर्फी जावेद ने साल 2016 में सोनी टीवी पर प्रकाशित होने वाला टीवी सीरियल इसी बड़े भ messaging कर्यर के शुरुवात की इस टीवी सीरियल में उर्फी जावेद ने पंक्त नाम की लड़की का फिल्दान निमाय था इसके बाद उर्फी जावेद ने चंडर नंदरी नाम की तीवी सीरियल में अभिनै किया साल 2017 में उल्फी जावेद ने मेरी दुर्गा नाम की टीवी सीरियल में काम किया। इसके बाद साल 2018 में उल्फी जावेद ने साथ पेरों की 13 पेर नाम के टीवी सीरियल में कामिनी जोशी का किरदान नभाया। इसके पाद उसी जाविद ने साल 2020 में तीवी सीरियल ये रिष्टा क्या खेहराता है कामेनी जोस्य और दूस्य टीवी की रख कसौटी जिंदगी ही में तनीशा चत्रवर्थी का करदान में भाया था इसके पाद उसी जाविद साल 2020 में बिग बॉस ओटीटी में नजर आई थी हला कि शो में उसी जाविद कुछ खास नहीं कर पाई और जल्दी वे शो से बाहर भी हो गई बात करें उसी जाविद के बॉस्टी की कमीडिया रिपोर्ट के अनुसार उल्पी जाविद अपने सर अभियता पारस करदावत को देट कर चुकी है उल्पी जाविद और पारस के मुलाकाल मेरी दुर्गा के सेट पर सुई थी हलाकि बाद में दोनों एक दूसरे से अलब हो गए एक बार की सुने सोचिल मीडिया पर उल्पी जाविद को मोवई एइपोर्ट का एक वीडियो भी शेयर किया इनके तहनावे पर स्वान उठाए उसी की साथ उश्ऑफ में उसी जाविद को बॉल्ली वुड की की जीवार और लेखर जाविद अक्टर की पोथी बताया था अलंकि बाल में जाविद अक्तर की पति लवना अ मीडिया को पताया था उसी जाविद का हमारे सर्याज की फोल लिना देना नहीं है यह कुछी की शदारत है एक वेबसाइड के अमसार उसी जाविद की नेच वर्ट एक मिलियन डॉलर से अधिश हो सकती है हालाकि हमारे पास उसी जाविद की संपत्य को लेकर कोई आखरा नहीं है दोस्तो उची जाविद अफसर सोचल मीडिया पर अपने बॉल्ड फोटो शेयर करती रहती है इससाथ कई बार उन्हें ट्रॉलर्स का भी निशाना बनना परता है इंस्टाग्राम पर उची जाविद के देड़ मिलियन से जादा फॉलोवर्स है बिग बॉस पेम आक्टर सुर्थी जाविद का बोल्ड अफ़तार अब सर्फांसी भी चर्चा में बना रहता है अब एक बार फिर उर्थी जाविद अपनी अजब सी ट्रेसिंग सेंट और बेली डांस की वीडियो से वाइडल हो गई है कि झालोवर्स का बना रहता है